Hello everyone, this is Alix Smith, welcome to Knowledge the Ambition. स्वागत है आपका नॉलेज द ambition के इस सेशन में। तो यहाँ पर हम HPAS mock test की सीरीज़ को लेकर चल रहे हैं, जिसका पार्ट थर्टीन हम आज डिस्कस करने वाले हैं। पार्ट ट्वेल्व तक अगर आपने नहीं देखे हैं तो ट्वेल्व पार्ट आप playlist सेक्शन में जाके देख सकते हो। सभी पार्ट्स आपको एक ही playlist में मिल जाएंगे। सभी इंपॉर्टेंट हैं, सभी में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए हुए हैं, तो आप उन्हें ज़रूर देखिएगा, आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। यदि आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें, ताकि आने वाले सभी रेगुलर अपडेट जो हैं आप तक रेगुलरली पहुंचते रहें। तो शुरुआत करते हैं Himachal_pradesh के क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया है, Himachal_pradesh में निम्न में से किसे महर्षि के रूप में जाना जाता था? जाना जाता था, टाइपिंग मिस्टेक है। आपके ऑप्शन हैं यहाँ पर बाबा कांशीराम, शोभा सिंह, अजीत सिंह या फिर निकोलस रोरिक। तो महर्षि के नाम से किसे जाना जाता था? तो महर्षि के नाम से निकोलस रोरिक को जाना जाता था। निकोलस रोरिक, रोरिक जो थे ये रूस के रहने वाले थे। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको ध्यान में रखना है, ये रूस के रहने वाले थे और इन्हें ही महर्षि के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himachal_pradesh उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय सोलन जिले के किस स्थान पर स्थित है? फर्स्ट थिंग आपको बता दिया गया है, Himachal_pradesh उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय जो है वो सोलन डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। आपको बताना है कि सोलन डिस्ट्रिक्ट के किस प्लेस पर रहे स्थित है, खैरी घाट, औच घाट, शाला घाट या फिर कंडा घाट। तो सोलन डिस्ट्रिक्ट के औच घाट नामक स्थान पर Himachal_pradesh उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय स्थित है। ये आपको ध्यान में रखना है, ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट आपका हिस्ट्री का पोर्शन है। आपको यहाँ पर बताना है अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग की राजधानी कौन सी थी? तक्षशिला, पाटलिपुत्र, उज्जैन या फिर तोशाली। तो कलिंग पूर्वी प्रांत की यहाँ पर पूछा गया, यहाँ पर कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी कौन सी थी आपको बताना है। इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर फोर, तोशाली जो थी कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी थी जब अशोक द्वारा आक्रमण किया गया था। तो ये आपको ध्यान में रखना है, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। इसके अलावा अशोक के बारे में बात करें, अशोक के बारे में कुछ एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको ध्यान में रखनी है। अशोक के द्वारा केवल एक बड़ा युद्ध लड़ा गया था जिसे कलिंग युद्ध कहा जाता है, यही कलिंग युद्ध। और इस कलिंग युद्ध में अशोक ने अपने तेरहवें शिलालेख में लिखा था, या ध्यान में रखना आपको, तेरहवें शिलालेख में इसने वर्णन किया था कि इस क्रम में जो है वो एक लाख, एक लाख लोग जो हैं वो मारे गए थे और इसमें एक लाख पचास हज़ार लोगों को बंदी बनाया गया था। और इस, इसी भयानक घटना की, ये घटना इतनी भयावह लगी अशोक को कि उसका हृदय परिवर्तन हो गया था और उसने कभी भी युद्ध नहीं लड़ने का इसमें प्रण, प्रण लिया था।
इसी युद्ध के दौरान। और इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट डिटेल आपको इसके बारे में याद रखनी है, अशोक के भाब्रू शिलालेख के बारे में एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में कि बुद्ध संघ और धम्म में पूर्ण विश्वास है। किसे? अशोक को। अशोक ने ये अपने कौन से शिलालेख में लिखा था? तो ध्यान में रखना अपने, अशोक ने अपने भब्रू शिलालेख में ऐसा लिखा था कि उसे जो है बुद्ध संघ और धम्म में पूर्ण विश्वास है। उसने बुद्ध धर्म अपना लिया था, ये आपको पता होगा। और 40 वर्षों तक शासन करने के बाद जो है 232 ईसा पूर्व 232 ईसा पूर्व में अशोक की मृत्यु हो गई थी। तो ये सभी डिटेल्स आपको अशोक के बारे में भी ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी थी? आपके ऑप्शन हैं यहाँ पर हैंड्स फॉर सॉरी एक होगा आपका hits for self culture, hits for self culture. Option two है इंडिया विंस फ्रीडम, थर्ड है इंडिया डिवाइडेंट, या फिर वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस। तो इसका राइट आंसर आपका option number three, doctor Rajendra Prasad के द्वारा जो है इंडिया डिवाइडेड लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर होगा। इसके अलावा बात करें तो हिट्स फॉर सेल्फ कल्चर, ये hits for self culture culture जो है ये किसके द्वारा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी लाला हरदयाल के द्वारा। लाला हरदयाल के द्वारा जो है ये हिट्स फॉर सेल्फ कल्चर लिखी गई थी। और जो नेक्स्ट है आपकी India wins freedom, India wins freedom जो है ये अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखी गई थी, अब्दुल कलाम आज़ाद के द्वारा लिखी गई थी। और जो आपकी थर्ड है वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस, ये वीर सावरकर के द्वारा लिखी गई थी, वीर सावरकर के द्वारा। तो ये सभी के नाम आपको ध्यान में रखने हैं, वीर सावरकर के द्वारा India sorry war of Indian independence लिखी गई थी। और हमारा क्वेश्चन था आपका कि जो इंडिया डिवाइडेंट ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा ही लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्तनत काल के दौरान दीवान खैरात नाम का नया विभाग किससे संबंधित था? दीवान खैरात, आपके ऑप्शन हैं यहाँ पर अनाथों और विधवाओं की देखभाल करना, कृषि ऋण उपलब्ध कराना, दासों का विभाग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सल्तनत काल के दौरान जो है दीवान खैरात की शुरुआत की गई थी, इस विभाग की शुरुआत की गई थी, आपको बताना है किससे संबंधित था। तो ये संबंधित था अनाथ और विधवाओं की देखभाल के लिए। ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर है। दीवान खैरात इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई थी, ये आपको ध्यान में रखना है, फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जो है इसकी शुरुआत की गई थी। इन्होंने तेरह सौ इक्यावन, तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक जो है दिल्ली पर शासन किया और दीवान खैरात की स्थापना की, जो कि अनाथों और विधवाओं की देखभाल करते थे। तुगलक वंश के तीसरे शासक थे, आपको ये याद रखना है इनके बारे में सभी डिटेल्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश भर में पंचायत राज और नगर पालिका संस्थान किस की संरचनाओं को एक रूपता लाने के लिए निम्न में से कौन से संशोधन किए गए थे? यानी देश भर में जो है पंचायती राज और नगर पालिका संस्थान में संस्थान की संरचनाओं में एक रूपता लाने के लिए निम्न में से कौन से संशोधन किए गए थे? उन दो संशोधनों के आपको यहाँ पर बताने की ये कौन से संशोधन थे। आपके ऑप्शन यहाँ पर seventy fourth and seventy seven, seventy third और सेवेंटी फोर्थ, सेवेंटी सिक्स और फोर्टी टू या फिर ट्वेंटी वन और सिक्सटी वन। तो इसका राइट आंसर है आपका option number two, seventy third and seventy four. तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संशोधनों से भारत में पंचायती राज और नगर पालिका संस्थाओं के ढांचे में एकरूपता पैदा हुई थी। तो ऑप्शन नंबर टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत गठित राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का संचालन करता है? एनडीआरएफ की बात पूछी जा रही है कि एनडीआरएफ का संचालन कौन करता है। डिटेल आपको बता दी गई है कि एनडीआरएफ यानी राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया निधि का जो गठन था ये आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत किया गया। आपको बताना है इसका संचालन कौन करता है, प्रधानमंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री, संसदीय कार्य मंत्री या फिर केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्री। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर टू, केंद्रीय गृह मंत्री जो है वो एनडीआरएफ का संचालन करता है। इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 46 के तहत जो है वो गठित किया गया था। तो आपको ध्यान में रखना है 2005 के एक्ट की धारा 46 के तहत जो है एनडीआरएफ की स्थापना की गई थी, इसे गठन किया गया था और इसका संचालन जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन विकास की नेहरू महालनोबिस मॉडल रणनीति की विशेषता नहीं है? आपके ऑप्शन यहाँ पर पूंजीगत माल उद्योगों का विकास, अर्थव्यवस्था में राज्य की प्रमुख भागीदारी, सार्वजनिक क्षेत्र में औद्योगिक विनियमन और विनिवेश या फिर सार्वजनिक क्षेत्र का दायरा और महत्व बढ़ाना। तो इसका राइट आंसर है कौन सी जो है वो विशेषता नहीं है, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर होगा, सार्वजनिक क्षेत्र में औद्योगिक विनियमन और विनिवेश। अब इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है नेहरू महालनोबिस मॉडल के बारे में। तो महा, मैं नेहरू महालनोबिस मॉडल को जो है वो भारी उद्योगों पर केंद्रित किया गया था, जो भारी उद्योग थे उन्हीं पर केंद्रित किया गया था।
और इन उद्योगों के प्रकार जो निश्चित किए गए थे, पहला था भारी उद्योग, दूसरे थे पूंजीगत वस्तुएं और तीसरा था आपका उपभोक्ता इच्छा। तो ये तीन प्रकार थे। इसके अलावा आपको ध्यान में रखना है कुछ और एक इम्पॉर्टेंट डिटेल। पहली पंचवर्षीय योजना जो डॉक्टर सॉरी पीसी महालनोबिस मॉडल था, इस पर कौन सी पंचवर्षीय योजना जो थी वो आधारित थी? तो ये याद रखना आपको, दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी वो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। पहली पंचवर्षीय योजना के बारे में भी आपको ध्यान में रखना है, ये हैरेड डोमर मॉडल पर आधारित थी। हैरेड डोमर मॉडल, तो इस पर आधारित थी पहली पंचवर्षीय योजना। दूसरी पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। और इस योजना के दौरान जो है दुर्गा भिलाई और राउरकेला स्टील प्लांट की स्थापना की गई थी। कौन सी योजना? जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुरणन काल डैश पर निर्भर करता है। अब पहले आपको मैं बता दूं कि अनुरणन काल होता क्या है। तो अरुण अनुरणन काल जो है, अनुरणन ध्वनि की कई परिवर्तनों का संग्रह है और ध्वनि के स्रोत के बंद हो जाने के बाद इनको परिवर्तित ध्वनि को एक बंद क्षेत्र में लुप्त होने के लिए आवश्यक समय ये कहलाता है। इसे अरुण अनुरणन काल कहते हैं। तो ये किस पर निर्भर करता है? ये स्थान के आकार और आमाप पर जो है वो निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर होगा। स्थान के वायु द्रव्यमान और वायुमंडलीय दाब पर जो है ये बिल्कुल भी निर्भर नहीं करता, तो दोनों ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो आज के क्वेश्चन से आपके यहीं पर समाप्त होते हैं। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना है और डेली बेसिस पर हमारे चैनल के सभी सीरीज़ का आपको जुड़ना है। Himachal_pradesh GK का डेली सेशन मैं डेली मॉर्निंग फाइव ए एम आपके लिए लेके आता हूँ। इसके अलावा हिस्ट्री क्विज जो daily six morning six A M आता है और इसके अलावा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ ऑफ Himachal_pradesh एक नई सीरीज़ स्टार्ट की है जिसमें हम Himachal_pradesh के इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ की प्रोफाइल डिस्कस करते हैं। तो इन सभी सीरीज़ के साथ आप ज़रूर जुड़ें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your bright future.